दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। और आज हम लोग class 10 maths की प्रश्नावली 14.3 के प्रश्न संख्या 6 को सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये video अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, जिससे हर आने वाली video का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहेगी। तो आइए video शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या 6 है, एक स्थानीय टेलीफोन निर्देशिका से 100 कुल नाम सरनेम्स लिए गए और उनमें प्रयुक्त अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षरों की संख्या का निम्नलिखित बारंबारता बंटन प्राप्त हुआ। अक्षरों की संख्या और नीचे है कुल नामों की संख्या, और कुल नामों में माध्यक अक्षरों की संख्या ज्ञात कीजिए, कुल नामों में माध्य अक्षरों की संख्या ज्ञात कीजिए, साथ ही कुल नामों का बहुलक ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले माध्य ज्ञात करना है, इसके बाद में माध्य ज्ञात करना है और बहुलक ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम लोग माध्य ज्ञात करेंगे और माध्य ज्ञात करने के लिए तीन चीज़ की ज़रूरत होती है, वर्ग अंतराल की, बारंबारता की और संचयी बारंबारता की। ठीक है, तो इसके लिए इस आंकड़े को हमने अलग से प्रिंट कर लिया है ताकि समय बच सके। ठीक है, तो यहाँ हमारे पास वर्ग अंतराल है, बारंबारता है और संचयी बारंबारता निकालना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग संचयी बारंबारता निकाल लेते हैं। संचयी बारंबारता, तो संचयी बारंबारता निकालने के लिए पहले वाले बारंबारता जैसे है वैसे ही लिखा जाएगा, 6 है तो 6 लिखेंगे। इसके बाद नीचे वाले बारंबारता को इसमें जोड़ देंगे। ठीक है, तो 30 में 6 जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, 30 और 6 36, 36 में 40 जोड़ेंगे ये हो जाएगा 76, 76 में 16 जोड़ेंगे तो 6 6 12 का 2 हासिल 1, 7 8 और 1 9, 92, 92 और 4 क्या हो जाएगा 96, 96 और 4 ये हो जाएगा 100। ठीक है, इसके बाद बारंबारता को जोड़ेंगे तो n बराबर क्या हो जाएगा 100 हो जाएगा। ठीक है, अब n बटा दो, ठीक है, तो n का मान कितना है 100 बटा दो कितना आ जाएगा 50, यानी 50 से ठीक बड़ी संचयी बारंबारता कितना है 76 है, जिसका संगत वर्ग कितना है 76 का 7 से 10, 7 से 10 है, अतः माध्यक वर्ग क्या होगा, सात से दस होगा। इसके बाद एल निकालेंगे तो एल जो होता है ये माध्यक वर्ग के निम्न सीमा को एल कहते हैं, ठीक है। तो एल कितना है, सात है। इसके बाद सी एफ, तो सी एफ जो होता है ये माध्यक वर्ग के ठीक ऊपर वाले वर्ग की संचयी बारंबारता को कहते हैं, ठीक है। तो ये है सात से दस और इसके ऊपर वाला वर्ग है चार से सात और इसका जो संचयी बारंबारता है ये है छत्तीस, ठीक है। तो ये हो जाएगा छत्तीस, ठीक है। यहाँ पे चाहे तो आप लिख सकते हैं सी एफ, और माध्यक वर्ग के बारंबारता को बोलते हैं एफ, ठीक है। तो ये हो जाएगा एफ बराबर कितना, चालीस, ठीक है। इसके बाद एच निकालेंगे तो एच जो होता है ये वर्ग अंतराल की लंबाई को कहते हैं, तो उच्च सीमा में से निम्न सीमा को घटा देते हैं, ठीक है। तो चार में से अगर हम एक को घटाते हैं तो कितना आएगा, तीन आएगा, तो ये हो जाएगा तीन। इसके बाद माध्यक का फॉर्मूला लगाएंगे और सवाल को सॉल्व कर लेंगे। तो माध्यक बराबर माध्यक बराबर एल प्लस एन बटा दो माइनस का सी एफ बटा में एफ गुने एच। तो एल कितना है, सात प्लस एन बटा टू कितना है, पचास, तो ये हो जाएगा पचास माइनस का सी एफ कितना है, छत्तीस बटा में एफ यानी चालीस गुने एच, एच का मान कितना है, तीन है, तो ये हो जाएगा सात प्लस, देखिए पचास में से अगर हटाते हैं तो ये आता है चौदह, ठीक है, बटा में चालीस गुने तीन, ठीक है। अब यहाँ ये नहीं कटेगा तो ऊपर से काटेंगे, तो सात दूना चौदह और बीस दूना चालीस, अब गुना कर देते हैं तो सात या इक्कीस हो जाएगा, यानी कि सात प्लस इक्कीस बटा में बीस, ठीक है। अब यहाँ पे आप चाहें तो यहाँ एक मान के और बटा का जोड़ बना सकते हैं, या इक्कीस में बीस से भाग दे देंगे और जो आएगा उसको साथ में जोड़ देंगे, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, इक्कीस में बीस से भाग दे देते हैं और जो आएगा उसको साथ में जोड़ देंगे, ठीक है। तो भाग देने पर यह हो जाएगा, इक्कीस में अगर हम बीस से भाग देते हैं तो बीस एकम बीस, ठीक है, बचेगा एक, एक कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद एक शून्य देंगे और इसके बदले यहाँ दशमलव देंगे, इसके बाद फिर शून्य देंगे, यहाँ भी शून्य देंगे और बीस पंचे सौ, कितना आया, एक दशमलव शून्य पाँच। तो ये हो जाएगा सात प्लस एक दशमलव शून्य पाँच जोड़ेंगे तो सात और एक आठ दशमलव शून्य पाँच, ठीक है, यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं और माध्य को सॉल्व करते हैं। तो ये हो जाएगा, देखिए माध्य के लिए भी हमने क्या किया है कि अलग से आंकड़े को प्रिंट कर लिया है, ठीक है। इसमें हमें निकालना होगा, देखिए ये है वर्ग अंतराल, ये है बारंबारता, इसमें हमें निकालना है मध्यमान। क्या निकालना है, मध्यमान।
मध्यमान, ठीक है, इसको एक्स से सूचित करते हैं और ए है बारंबारता, इसको एफ से सूचित करते हैं, ठीक है। इसके बाद यू निकालेंगे तो यू बराबर होता है एक्स माइनस ए बटा में एच, ठीक है। अभी बताएंगे कि एक्स क्या होता है, ए क्या होता है और एच क्या होता है, ठीक है। इसके बाद इसमें एफ यू निकालना है, यानी एफ और यू का गुना करना है, ठीक है। ये जो निकलेगा इसका गुना करेंगे एफ से और जो आएगा उसको यहाँ लिखेंगे, ठीक है। तो मध्यमान कैसे ज्ञात होगा इसको समझिए। देखिए मध्यमान निकालने के लिए यहाँ उच्च सीमा और निम्न सीमा दोनों को जोड़ना होता है और दो से भाग देना होता है, ठीक है। तो चार और एक क्या हो जाएगा, पाँच। क्या हो जाएगा, अगर हम एक और चार को जोड़ते हैं तो होता है पाँच और दो से भाग देंगे तो ये हो जाएगा दो दूना चार, पाँच में चार गया तो एक, शून्य, यहाँ दशमलव और दो पंचे दस, कितना आया दो दशमलव पाँच, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे दो दशमलव पाँच, ठीक है। इसके बाद सात में चार को जोड़ेंगे तो चार और सात क्या हो जाएगा, सात चार ग्यारह, ग्यारह में दो से भाग देंगे, देखिए तो दो पंचे दस, एक, एक कैंसिल हो जाएगा, यहाँ शून्य देंगे और यहाँ दशमलव देंगे, दो पंचे दस, कितना आया पाँच दशमलव पाँच, तो यहाँ लिखेंगे पाँच दशमलव पाँच, ठीक है। इसके बाद दस और सात सत्रह, क्या हो जाएगा सत्रह, भाग देंगे दो से तो दो अठे सोलह, सात में छः गया तो एक, एक कैंसिल हो जाएगा, यहाँ शून्य देंगे और दशमलव देंगे यहाँ, दो पंचे दस, ठीक है। कितना आया आठ दशमलव पाँच, तो यहाँ लिखेंगे आठ दशमलव पाँच, ठीक है। देखिए जब दो तीन निकाल लेते हैं इसके बाद ये आसानी से निकल जाता है। आप यहाँ देख सकते हैं कि दो और पाँच में कितने का गैप है, तीन का गैप है, ठीक है। पाँच और आठ में कितने का गैप है, तो तीन का गैप है, ठीक है। तो यहाँ हम आठ में तीन जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा ग्यारह दशमलव पाँच, फिर ग्यारह में तीन जोड़ेंगे तो हो जाएगा ये ग्यारह और तीन चौदह दशमलव पाँच, इसमें तीन जोड़ेंगे तो चौदह तीन सत्रह दशमलव पाँच, ठीक है। इसके बाद इसमें से किसी एक को हम कल्पित माध्य मान लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ हम लोग मान लेते हैं आठ दशमलव पाँच को कल्पित माध्य, ठीक है। तो ये हो जाएगा ए, ठीक है, ये कल्पित मान होता है। और इसके लिए देखिए इस वाले में क्या करना है, शून्य देना है, ठीक है। आपको ये फार्मूला सिर्फ लिख देना है, ठीक है, इससे कोई मतलब नहीं है। मैं आपको ट्रिक बता देता हूँ जिससे जिसके बदौलत आप आसानी से सवाल को सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। इस वाले में क्या करना है, शून्य देना है, ठीक है। इसके ऊपर वाले में क्या करना है, माइनस एक माइनस दो, ठीक है, और नीचे वाले में प्लस का एक प्लस का दो और प्लस का तीन देना है, ठीक है। अब ये निकल गया यू का मान और एफ का मान ए है, तो एफ वाले से यू वाले में गुना कर देना है, ठीक है। तो छः दूना क्या हो जाएगा बारह, यानी माइनस का बारह, तीस एकम तीस, यानी माइनस का तीस, ठीक है। चालीस में शून्य से गुना करेंगे तो कितना आएगा, शून्य आएगा। सोलह एकम सोलह, चार दूना आठ, चार तिया बारह, ठीक है। इसके बाद माइनस वाले को एक साथ जोड़ लेते हैं तो तीस और बारह कितना हो जाएगा, बयालीस, यानी कि माइनस का बयालीस, और ये हो जाएगा आठ और आठ छः चौदह पंद्रह सोलह, सोलह का छः हासिल एक, एक एक दो और एक तीन, ठीक है, माइनस प्लस का छत्तीस, ठीक है। माइनस वाला ज़्यादा है इसलिए माइनस में से प्लस वाले को घटा देंगे, तो बारह में छः गया तो छः और एक कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। इसको जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा सिग्मा एफ यू बराबर कितना आया, माइनस का छः, क्योंकि माइनस में ज़्यादा है तो माइनस का छः। इसके बाद बारंबारता को जोड़ना है तो ये हो जाएगा सिग्मा एफ, ठीक है। और बारंबारता को जोड़ते हैं तो कितना आता है, देखिए छः छः बारह, बारह और चार सोलह, सोलह चार बीस का शून्य हासिल दो, दो और तीन पाँच, पाँच चार नौ एक दस, कितना आया एक सौ, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे माना कि कल्पित माध्य कितना माना है आठ दशमलव पाँच, यानी ए बराबर क्या हो जाएगा आठ दशमलव पाँच, ठीक है। और वर्ग अंतराल की लंबाई, ठीक है, इसको एच बोलते हैं, ठीक है। तो चार में से एक को घटा देंगे तो ये हो जाएगा तीन, कितना हो जाएगा तीन, ठीक है। इसके बाद माध्य का फॉर्मूला लगाएंगे तो माध्य यानी एक्स डैश बराबर ये हो जाएगा A plus sigma F U बटा में सिग्मा एफ गुने एच। तो ए का मान कितना है आठ दशमलव पाँच प्लस सिग्मा एफ यू कितना है माइनस का छः बटा सिग्मा एफ कितना है एक सौ गुने एच, एच का मान कितना है तो तीन, ठीक है। अब यहाँ देखिए तीन दूना छः और पचास दूना सौ, तो ये हो जाएगा आठ दशमलव पाँच और प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस तीन तिया नौ बटा में पचास, ठीक है। अब यहाँ नौ में पचास से भाग देंगे और जो आएगा उसको इसमें से घटा देंगे, ठीक है। तो ये आ जाएगा भाग देने पर, देखिए नौ में भाग देना है पचास से, ठीक है, नहीं लगेगा तो यहाँ शून्य देंगे और इसके बदले यहाँ दशमलव देंगे, पचास से कम पचास शून्य, नौ में से पाँच गया तो चार, अब नहीं लगेगा तो फिर शून्य देंगे, पचास अठे हो जाएगा चार सौ, कितना आया, इससे पहले आप शून्य दे सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं। तो ये आ गया आठ दशमलव पाँच घटाना है शून्य दशमलव एक आठ, ठीक है। घटाएंगे कैसे, देखिए आठ दशमलव पाँच में से घटाना है शून्य दशमलव एक आठ, तो दशमलव के नीचे दशमलव रखेंगे, इसके बाद क्या है एक है और आठ है, ठीक है। आप चाहें तो यहाँ शून्य दे सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं, और पहले वाला शून्य है। दस में से आठ गया तो दो, चार, चार में से एक गया तो तीन दशमलव, ये बचेगा आठ, ठीक है। कितना है आठ दशमलव तीन दो, तो लिखेंगे आठ दशमलव तीन दो, ठीक है। ये क्या आ जाएगा माध्य का आंसर आ जाएगा आठ दशमलव तीन दो और यही हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और बहुलक को सॉल्व करते हैं।
तो बहुलक के लिए सिर्फ वर्ग अंतराल और बारंबारता, सिर्फ दो ही चीज़ की ज़रूरत होती है, ठीक है, ज़्यादा चीज़ की ज़रूरत होती नहीं है यहाँ। तो लिखेंगे वर्ग अंतराल सात से दस, सात से दस की बारंबारता सबसे अधिक है, ठीक है। आप यहाँ देख सकते हैं कि सात से दस की बारंबारता है चालीस, ठीक है। तो सात से दस की बारंबारता अधिकतम है, अधिकतम है, अतः बहुलक वर्ग सात से दस होगा, ठीक है। इसके बाद इसलिए एल बराबर क्या हो जाएगा, बहुलक वर्ग की निम्न सीमा को एल कहते हैं, तो एल हो जाएगा सात। इसके बाद एफ वन क्या निकालना है, एफ वन, तो बहुलक वर्ग की बारंबारता को बोलते हैं एफ वन, ठीक है। तो ये हो जाएगा एफ वन चालीस, ठीक है। और एफ वन से ऊपर वाले बारंबारता को बोलते हैं एफ शून्य और नीचे वाले को बोलते हैं एफ टू, ठीक है। तो एफ वन कितना हो जाएगा चालीस और एफ शून्य हो जाएगा तीस, एफ टू कितना हो जाएगा सोलह और एच हो जाएगा, देखिए चार में से एक को घटा देंगे तो कितना आएगा तीन आएगा, तो ये आ जाएगा तीन, ठीक है। इसके बाद बहुलक का फॉर्मूला लगाना है, तो बहुलक बराबर बहुलक बराबर L plus F one minus F शून्य बटा two F one minus F शून्य माइनस एफ टू गुने एच, ठीक है। तो एल का मान कितना है सात प्लस एफ वन कितना है चालीस माइनस करना है एफ शून्य जो कि है तीस बटा टू गुने चालीस, ए हो जाएगा माइनस एफ वन कितना है एफ शून्य तीस और एफ टू है सोलह गुने एच है तीन, ठीक है। तो सात प्लस चालीस में से तीस को घटा देंगे तो कितना आएगा दस आएगा, बटा में चालीस दूना अस्सी माइनस तीस और माइनस सोलह, ये हो जाएगा माइनस का छियालीस गुने तीन, तो सात प्लस दस बटा दस में छः गया तो कितना बचेगा चार, और सात में से चार गया तो तीन, कितना आया चौंतीस गुने तीन, ठीक है। यहाँ नहीं कटेगा तो ऊपर से काटेंगे, पाँच दूना दस और सत्रह दूना चौंतीस, ठीक है। इसके बाद सात प्लस पाँच तिहाई पंद्रह बटा सत्रह, ठीक है। अब यहाँ आप चाहें तो एक मान के बटा का जोड़ बना लीजिए या पंद्रह में सत्रह से भाग दे दीजिए और जो आएगा उसको साथ में जोड़ दीजिए, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, पंद्रह में सत्रह से भाग दे देते हैं और जो आएगा उसको साथ में जोड़ देंगे, ठीक है। तो भाग देने पर ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा पंद्रह में सत्रह से भाग देना है, ठीक है, भाग तो नहीं लगेगा तो एक शून्य देंगे और इसके बदले यहाँ एक दशमलव देंगे, ठीक है। इसके बाद आठ से लगाएंगे तो सत्रह आठे हो जाता है एक सौ छत्तीस, ठीक है। दस में छः गया तो चार और चार में से तीन गया तो एक, एक कैंसिल हो जाएगा, फिर शून्य देंगे, ठीक है। फिर सत्रह आठे एक सौ छत्तीस, दस में छः गया तो चार और एक कैंसिल हो जाएगा, ए भी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। फिर शून्य देंगे, सत्रह दूना चौंतीस, दस में चार गया तो छः और एक कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। फिर शून्य देंगे, सत्रह तिया इक्यावन, दस में से गया तो नौ और बचेगा पाँच, पाँच में से पाँच गया तो कैंसिल, ठीक है। देखिए यहाँ हमारे पास क्या आ गया, इससे पहले आप शून्य दे दीजिए या नहीं भी दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर हम दशमलव का दो स्थानों का वैल्यू रखते हैं तो तीसरे स्थान को देखेंगे, अगर तीसरे स्थान का अंक पाँच या पाँच से बड़ा होता है तो दूसरे स्थान में एक अंक जुड़ जाता है, लेकिन यहाँ पाँच या पाँच से बड़ा नहीं है, ठीक है, इसलिए इसमें नहीं जोड़ेंगे। तो फाइनल ये हो जाएगा शून्य दशमलव आठ आठ, क्या हो जाएगा शून्य दशमलव आठ आठ। तो सात में जोड़ेंगे शून्य दशमलव आठ आठ, ठीक है। तो सात में जोड़ना है, देखिए यहाँ तो कुछ नहीं है, दशमलव नहीं है, तो यहाँ आप दशमलव दे सकते हैं और इसके बाद शून्य लगा सकते हैं अपनी सुविधा के हिसाब से, ठीक है। दशमलव के नीचे दशमलव रखिए। इसके बाद क्या है आठ आठ, तो आठ रखना है और आठ रखना है, इससे पहले है शून्य, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो आठ आठ दशमलव ये है सात, कितना आ गया सात दशमलव आठ आठ, ठीक है, सात दशमलव आठ आठ, यही क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये तीनों सवाल समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार की कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, और इससे पहले का वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो unlock study के प्ले लिस्ट में जाकर इससे पहले का सारा वीडियो देख सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।